ब्लॉक स्तर पर इतने PM Shri स्कूल प्रारंभ होंगे। MP PM Shri school latest news. केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय से सात मप्र का करार। प्रदेश के 600 से अधिक स्कूलों में PM Shri योजना शुरू करेगी राज्य सरकार। प्रदेश में नई शिक्षा नीति के तहत बच्चों का सुनहरा भविष्य गढ़ने राज्य सरकार PM Shri प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया योजना प्रारंभ करने जा रही है। अगले शिक्षण सत्र से 600 से अधिक स्कूलों में इसकी शुरुआत होगी। इस संबंध में राज्य शासन और केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के बीच एमओयू हो चुका है। इसके अंतर्गत हर विकासखंड में दो विद्यालयों का चयन होगा। प्रक्रिया को समय सीमा में पूरा करने लोक शिक्षण संचालनालय ने प्रदेश के हर जिले में शिक्षा अधिकारियों को पत्र लिखा है। एक प्रकार से सीएम राइज की तरह ही सरकार इस प्लान को प्रभावी तरीके से चलाने जा रही है। कमिश्नर अभय वर्मा द्वारा जिला शिक्षा अधिकारियों को जो पत्र लिखा गया है, उसमें स्पष्ट किया गया कि भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय द्वारा अत्यंत महत्वाकांक्षी योजना PM Shri लॉन्च की गई है। भारत सरकार एवं मप्र के मध्य योजना के क्रियान्वयन के लिए एमओयू किया जा चुका है। PM Shri योजना के क्रियान्वयन के लिए जिला शिक्षा अधिकारी जिला स्तर पर नोडल अधिकारी रहेंगे। अतिरिक्त जिला परियोजना समन्वयक समग्र शिक्षा सेकेंडरी उनको योजना के क्रियान्वयन में आवश्यक सहयोग प्रदान करेंगे। PM Shri योजना के अंतर्गत जिले के हर ब्लॉक के अधिकतम दो स्कूलों का चयन होगा, जिसमें एक प्राथमिक मिडिल एवं एक सेकेंडरी एवं सीनियर सेकेंडरी स्कूल शामिल है। स्कूल के चयन के लिए बेंचमार्क निर्धारित किए गए हैं, जिसके आधार पर विद्यालय हॉटलिस्ट होंगे। इसके बाद इन विद्यालयों द्वारा PM Shri योजना पोर्टल पर दूसरे लिस्टेड विद्यालयों द्वारा आवेदन किया जाएगा। PM Shri योजना के संक्षिप्त विवरण एवं विद्यालय चयन प्रक्रिया और चैलेंज पैरामीटर तथा अंक का विवरण भी आदेश में संलग्न किया है। PM Shri का अर्थ ही प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया यानी शिक्षा के क्षेत्र में विकसित होने वाला भारत होगा। तीन साल के बच्चे में समझ शक्ति और विकास के अंकुर फूटते हैं। इस कारण उसे फाउंडेशन की बजाय प्री प्राइमरी में लिया जाना चाहिए। तीन से पांचवीं तक प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू हो रही हैं। प्राइमरी, अपर प्राइमरी, फिर उच्च माध्यमिक शिक्षा रहेगी। PM Shri में छह स्तंभ निर्धारित। PM Shri योजना में छह स्तंभ निर्धारित किए गए हैं। शुरुआती क्रम में कैरिकुलम पेडोगॉजी असेसमेंट को न्यू एजुकेशन पॉलिसी के आधार पर कक्षाओं में उतारा जाएगा। दूसरे में असेसमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, तीसरे क्रम में human resource and school leadership, चौथे बिंदु में inclusive practice and gender equality, पांचवें स्तंभ में मैनेजमेंट, मॉनिटरिंग एंड गवर्नेंस तथा छठवें नंबर पर बेनिफिशियरी सेटिस्फिकेशन तय किया है, जिन्हें निर्धारित चैप्टर के अनुसार चयनित विद्यालयों में पढ़ाया जाएगा। PM Shri योजना भारत सरकार न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार शुरू कर रही है। मप्र में भी इसे शुरू किया जा रहा है। हर विकासखंड से दो विद्यालयों का चयन जारी है। अगले सत्र से इसकी शुरुआत होगी। विद्यालयों में एकेडमिक और प्रशासनिक प्रबंधन चौकस करने के लिए पाँच वर्ष में चयनित विद्यालयों को पाँच करोड़ रुपए मिलेंगे। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।